कोरोना महामारी से भारत के दिल्ली मुंबई जैसे शहर बुरी तरह प्रभावित हुए हैं, पर भारत के गांवों पर क्या पड़ा है इसका असर, आज कवर स्टोरी में इसी की पड़ताल। कोरोना वायरस की वजह से भारत में जब लॉकडाउन का ऐलान हुआ तो कईयों के लिए रोजी रोटी के लाले पड़ गए। तब लाखों प्रवासी मजदूरों ने शहरों को छोड़कर गांवों का रुख किया। ट्रक, बस, ट्रेन या फिर पैदल ही ये मजदूर लौट पड़े, क्योंकि इनके सामने जिंदा रहने का सवाल था। इन्हें लग रहा था कि शहरों में ये ज्यादा दिन टिक नहीं पाएंगे, लेकिन गांव पहुंचना जितना मुश्किल था उससे भी बड़ी मुश्किल उनके सामने खड़ी थी। जितनी बड़ी तादाद में लोग लौटे थे, गांव में उनके लिए रोजगार के अवसर उतने नहीं थे। अब इनमें से कई गंभीर गरीबी की मार झेलने को मजबूर हैं। देखिए बीबीसी संवाददाता निखिल इनामदार की ये रिपोर्ट।
खाने पीने का दिक्कत हो गया तो हम लोग वहाँ से चल आए। साइकिल से बर्तन उर्तन बेच उच के साइकिल खरीद के चल आए।
हजारों लाखों प्रवासी मजदूरों की तरह ही पूजा और लवकुश ने भी आठ दिनों का मुश्किलों भरा सफर तय किया। घर तो आ गए, पर अब आगे क्या होगा, ये सवाल मुंह बाएं खड़ा है।
लॉकडाउन में हम लोग की स्थिति बहुत ख़राब हो गया, बहुत ऐसा भुखमरी की तरह समझिए तो हो गया था। फिर हम लोग लास्ट में बर्तन और पंखा बेचकर एक पुराना साइकिल खरीदे।
इनमें से कुछ प्रवासी मजदूरों के पास जमीन तो है, पर कई परिवार वालों के बीच बटी है। इधर मोहम्मद शमशाद जैसे लोग भी हैं जो पहले एक्सपोर्ट हाउस में दर्जी का काम करते थे, पर अब परिवार चलाने के लिए सड़क किनारे आम बेचने को मजबूर है।
पांच बेटी है, सौ डेढ़ सौ रुपया कमाते हैं, सरकार हुआ के भी सरकार बोली कोई नहीं है, जाइए घर।
हाल के इतिहास में शायद ऐसा पहली बार हुआ है कि इतनी बड़ी तादाद में लोग वापस अपने गांवों में लौट गए हैं। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकारों से कहा है कि इन प्रवासियों को उनके गांवों में ही काम दिया जाए। कोरोना संकट से निपटने के लिए सरकार ने मनरेगा पर खर्च बढ़ा दिया है और न्यूनतम मजदूरी में भी इजाफा किया है, लेकिन एक्सपर्ट्स का कहना है कि इतनी बड़ी समस्या को देखते हुए शायद ये काफी नहीं है।
The Employment Guarantee Act.
रोजगार गारंटी कानून का दायरा तुरंत बढ़ाए जाने की जरूरत है, पर दुर्भाग्य से बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, ओडिशा जैसे गरीब राज्यों के पास स्थानीय लोक निर्माण कार्यों को तुरंत बढ़ाने की बहुत कम तैयारी है। अगले कुछ महीनों में बड़े पैमाने पर लोग बेरोजगार होंगे।
शहरों के कड़वे अनुभव लेकर गांव लौटे कई लोग फिर शहर जाना चाहते हैं।
अगर हमारे बिहार की सरकार हमको रोजगार देंगे तो यहाँ करेंगे, नहीं तो लास्ट में तो भूखे मरेंगे, नहीं जाना ही पड़ेगा।
पर मंदी की कगार पर पहुंची अर्थव्यवस्था और बंद होते कारोबार के बीच कईयों के पास शायद कोई विकल्प नहीं।
हालाँकि उत्तर प्रदेश सरकार ने मनरेगा के तहत इक्यावन लाख मजदूरों को रोजगार देने का दावा किया है, पर सवाल अब भी वही है कि क्या इतना काफी है। और अब बात करते हैं गांव की शिक्षा पर हुए असर की। कोरोना की वजह से गांव के स्कूल भी बंद हैं, बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे। सरकार ने तमाम योजनाओं की मदद से इन बच्चों को स्कूल तक पहुंचाया तो था। अब आशंका ये जताई जा रही है कि इन ग्रामीण बच्चों की पढ़ाई लिखाई तक छूट सकती है। लड़कियों का स्कूल छुड़ाकर घर के काम में लगाया जा सकता है उन्हें। भारत के गांवों में शहरों जैसी इंटरनेट और बिजली की सुविधा नहीं है कि बच्चे ऑनलाइन क्लास कर सकें। ऐसे में ज्यादातर बच्चों के लिए पढ़ाई जारी रख पाना आसान नहीं होगा। देखिए बीबीसी संवाददाता अनघा पाठक की रिपोर्ट।
जो लोग पढ़े लिखे हैं वो अपने बच्चों को घर पर पढ़ा सकते हैं। हम अशिक्षित हैं, कभी स्कूल नहीं गए। हम अपने बच्चों को घर पर कैसे पढ़ाएं?
कोरोना संकट के कारण स्कूलों के भविष्य पर सवाल उठने लगे हैं। स्कूल बंद होने की वजह से औपचारिक शिक्षा से बहुत सारे छात्रों का नाता टूट गया है। इसकी सबसे ज्यादा मार गांव में रहने वाले बच्चों पर पड़ने वाली है।
आपण म्हणतो पोरा वाचित पुस्तक, पोर
हम बच्चों से कहते हैं कि बैठकर पढ़ाई करो, मगर वे नहीं सुनते हैं। वो बाहर खेलने के लिए भागते हैं, केकड़े और मछलियां पकड़ते हैं।
पोरं काचे घरी शिकायची आहेत, नाही शिकणार.
ग्रामीण इलाकों के स्कूल एक तरह से बच्चों की देखभाल करने वाली संस्थाओं की तरह काम करते हैं। जब माता-पिता खेतों पर काम करने के लिए जाते हैं तब बच्चे स्कूल में अध्यापकों की निगरानी में रहते हैं। बिजली, इंटरनेट और स्मार्टफोन न होने के कारण ऑनलाइन पढ़ाई इनके लिए अभी भी दूर की कौड़ी है।
पाहिजे ना, मग शेती लावाय कोण जाईल?
मानसून की शुरुआत हुई है। अगर हम घर पर रहकर ये देखते रहेंगे कि बच्चे पढ़ रहे हैं या नहीं, तो फिर खेतों में कौन काम करेगा? बच्चों की पढ़ाई तो स्कूल में भी होती है। मोबाइल बाद की बात है, हमारे यहाँ तो बिजली ही नहीं है, हम क्या करें?
कोणी शेती लावाय जातं, पालकच काय पोरांचं शिक्षण घेईल.
बहुत सारे माता-पिता अपने बच्चों को पढ़ाने की स्थिति में नहीं हैं क्योंकि वो खुद भी कभी स्कूल नहीं गए।
आई बापा शिक्षण नाही त्याच्यामुळं
हम अनपढ़ हैं, घर पर बच्चों को कैसे पढ़ाएं? बच्चों को वही पढ़ा सकता है जिसे खुद पढ़ना आता हो। हमें तो पता ही नहीं है कि किताबों में लिखा क्या है।
बापा शिकेल नाही ते पोरं कशी काय शिकवायचे, असं झालं ना.
अब ये बच्चे खेतों में अपने माता-पिता का हाथ बटा रहे हैं। कुछ दिहाड़ी कमाने में जुटे हैं तो लड़कियां घरेलू कामकाज में उलझी हैं।
माझी मुलगी यावर्षी दहावीला आहे.
मेरी बेटी दसवीं में है, अब वो नहीं पढ़ सकती है। घर पर रहकर साफ सफाई, कपड़े धोने और खाना पकाना जैसे काम करती है। नहीं पता कि आगे उसकी पढ़ाई का क्या होगा।
अजून.
आशंका जताई जा रही है कि ये बच्चे, खासकर लड़कियां, शायद स्कूल खुलने पर भी पढ़ाई जारी ना रख सके।
म्हणजे ही मुलं परत शाळेत आणण्यासाठी शिक्षकांना एक्स्ट्रा
इन बच्चों को दोबारा स्कूल लाने के लिए हमें बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। हो सकता है कि वो ना लौटें। बहुत सारे छात्र खेतों में काम कर रहे हैं। उन्हें वापस लाना बहुत मुश्किल काम होगा।
पुन्हा इकडे शाळेत आणणं ते पण जिकिरीचं आहे.
ग्रामीण इलाकों को शिक्षा से जोड़ने के लिए भारत ने एक लंबा और मुश्किलों भरा सफर तय किया है, मगर कोरोना संकट ने इस रास्ते में और भी बड़ी चुनौतियां खड़ी कर दी है।
और आइए अब आपको बताते हैं कि दुनिया भर में कोरोना अपडेट क्या है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के मुताबिक पिछले 24 घंटे में एक दिन में दुनिया भर में सबसे ज्यादा मामले दर्ज किए गए हैं। डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक एक दिन में एक लाख तिरासी हजार से ज्यादा रिकॉर्ड नए मामले सामने आए हैं। इनमें से 60% मामले उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका से हैं। दुनिया भर में कोरोना से संक्रमित मामले बढ़कर करीब 90 लाख हो गए हैं और 22 लाख से ज्यादा मामलों के साथ अमेरिका सबसे ज्यादा प्रभावित देश है। इसके बाद दूसरे नंबर पर ब्राजील है, जहां करीब 11 लाख मामले दर्ज हुए हैं और 50 हजार से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। आशंका है यहां हालात और बिगड़ सकते हैं। कोरोना से बीमार लोगों की संख्या अचानक बढ़ने की वजह टेस्टिंग में आई तेजी भी बताई जा रही है। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने आज सुबह एक ट्वीट में लिखा कि जो देश ज्यादा टेस्ट करेगा वहां ज्यादा केस मिलेंगे। ट्रंप का ये ट्वीट शनिवार को उनकी उस कैंपेन रैली के बाद आया जिसमें उन्होंने कहा था कि उन्होंने अपने लोगों से टेस्टिंग दर घटाने के लिए कहा है। बाद में व्हाइट हाउस ने कहा कि ये एक मजाक था।